कुछ पाने के लिए क्या करना पढ़ता है। नहीं का पाने के लिए क्या करना पड़ता है। डर के आगे क्या है। डर्ध में आपको आपको समझना है कि आपके कमी क्या है उसका बाद आपको जीत मिलेगी सक्सेस मिलेगी अब सारा दर्थ मेरे साह है जहला है तो मुझको आज पोजिशन मिला है पुराने मुहावरे को बदल दिया आपने नहीं आपने समाज के आद दूसरे समाज के भी जो लोग होते हैं उनलो को मैं आगे बढ़ने के लिए मैं प्रेजित करता हूं चुकि मैं ऐसे समाज से आता हूं जहां पर इसम नहीं होता है और जो भी हो रहा है यह एक अप्रतीम घटना है क्योंकि लोग क्या समझते हैं कि सरकारी जोब करो आप इवन आईए साइपेस बनिये डॉक्टर से इनिर बनिये वीडियो सियो बनिये लेकिन कभी भी यह इस बुद्धे पर कभी लोग आते नहीं असर्ण में क्या है कि इस स्पेस साइंस और इस रो इस चीज में जाने के लिए कम लोग सोचते हैं लेकिन सनी करकेटा इस परकार यह सोचे उन्होंने और जो मुकाम हासिल किया सचमुझ का समाज बहुत गरवानुत महसिस कर रहा है कैसा महसूस कर रहे हैं एक आदिवसी समाज का बच्चा आज साइ हम सबों को बुजूर्ग स्ट्रेनी में डाल दिया है तो एक बुजूर्ग के नाती में अपने विचार को प्रकट करूंगा देखिए हम लोगों को सबों की एक एक सपना होता है महिलाओं के गुरूप में तो पर चाड़ा होके रही है कि हम तो साइंटिस्ट की मामी है हम यह थे बात सभी है आज में और तो बहुत ज़्यादा महसूस कर रहा है और इस जैसे और उकार का जो दूर-दर दरसिता था उसको मतलब यो बताया दुनिया को कि नहीं किसी चीज को अगर हम एक एंगल से अगर चलते हैं तो पुराना एक हावत है याद आता है इंगलिस में यह वाला एनिटिंग यू डू कैन बी सिंप्ली एंड इंजोएबल बाट इस्टिल तो उसमें है उच्छेज पूरे भारत में कई हजार लोगों ने पॉर्म ब हमारे बेटी ने उस पोस्ट को मने उनका सेलेक्शन हुआ इसके लिए तो मुझे बहुत कुछी है अब परवार के सभी लोगों को ठीक ही कुछी मिठाई खिला दीजेगे इसके बाद बचपन से ही मैंने देखा है कि यह पढ़ाई लिखाई में सभी भाई बैन अबल रहे हैं अच्छा ही पढ़ते थे माता पिता भी बहुत केरिंग थे ताकि इन्होंने अपने पढ़ाई को सुचारू रूप से बहुत बढ़ियां से चलाया है और कहा जाता है माता पिता का बात मानना है आदर करना है इनके परिवार में मैंने इस संदर मैनर को देखा है यह सिर्फ धर्ति पर अपना इतिहांस नहीं लिखेंगे मुल्की आसमान पर भी लिखेंगे हम अभी मौजूद हैं राजधानी राची से थोड़ी ही दूर नामकून के कुट्यात्यों गाउं में और आपको एक इंजोड़ का बैनर दिख रहा होगा और दो लोग दिख रहे हों बड़ी संस्ता है पुरे देश की वहां सायद जहारकंट से एक दो लोग होंगे नहीं भी होंगे हम और आप जानते भी नहीं होंगे लेकिन अभी हम जिन से आपका परीचे कराने जा रहे हैं उनका इश्रो पर सेलक्षन हुआ है एजे साइंटिफिक प्रोफेशर फिलहाल कि इनको सम्मानित किया जा रहा है इनको मोमेंटो दिया जा रहा है समझते हैं सनी जी हमारे शाद इनका ही सेलक्षन हुआ है सनी करकटा है इनका ही सेलक्षन हुआ है इश्रो में एजे साइंटिफिक प्रोफेशर पहले उसको समझते हैं सबसे पहले तो स्वागत है आपको के बाद मेरे family members को और मेरे अथक प्रयास को अथक प्रयास के द्वारा ही मैंने यहां पर यह achievement प्राप्त किया है क्या achievement साइंटिफिक असिस्टेंट के तौर पर मुझे यहां पर selection मिला है और मैंने यहां join कर लिया है और और चार-पांस साल में मैं अभी ट्रेनिंग में अभी वेरिफिकेशन चल रही है इसलिए मैं आपका जून जुलाई में मैं पर्मनेंट जोन करूंगा उसके चार-पांस साल के बाद मैं वहां पर साइंटिस काम करूंगा तो अभी बाचीत में आप पूरे भारत से मात्र एक ही सीट था उसमें आपका शेलक्शन पूर और इंडिया में एक शीट था और उसका टेंट टाइम्स को आपके स्किल्टेस इंट्रव्यू के लिए उसमें फिर में अब तीन हजार लोगों ने फॉर्म भरा तीन हजार लोग से अधिक ने फॉर्म तीन हजार लोग उसमें से दस लोगों को च्हाटा गया अब फिर दस लोगों में आपको फैनल किया गया कितना गर महसूस कर रहे हैं कितने लोगों के बीच में एक आप निकल कर रहे हैं इंडियन और अफटलेस एफट पाई फैमिली बाइसेल्फ इस पोजिशन सो मैं बहुत बहुत आने वाले सोसाइटी आने वाले समाज के लिए कुछ बड़ा कर पाऊं कि जब तक आप बड़ा पोच्ट में पहुंचते नहीं तो कुछ बड़ा आप सोच नहीं सकते पाने के लिए आपको अथक प्रयास करना पड़ेगा बिना प्रयास कुछ नहीं मिल सकता क्योंकि सब बोलते हैं कि कुछ पाने के लिए क्या करना पड़ता है नहीं डर के आगे दर्द में आपको समझना है कि अपके कमी क्या है उस डर्द को आपको जीत मिलेगी सकसेस मिलेगीा अब दर्द मैंने साहा है जहला है तो मुझको आज पोशिशन कम सहितकार जादा लग रहे हैं पुराने मुहावरे को बदल दी आपने नहीं यह आडिलोजी को चेंज करने के बाद बोल रहा था पर लेली फिर मैंने सोचा कुछ हट कर तुछ सब्सक्राइब कर दिमाग में था तुम ने इस रो की प्रपेशन करने स्टार्ट की उस समय लोगडाउन भी हो गया था तो मुझे को बहुत सारा समय मिला त्यारी का वह समय मिला इसका मैं इद्दम इड़ांटीज उठाया बहुत त्यारी की इसका रिजल्ट आपके सामने है लोगडाउन का लोग रोना रोने लगे कि लोगडाउन में यह बरबाद हो कि आपको तुम मिल गया देखिए भरबाद आदमी का सोच पर है यह आपके तिंकिंग पर है आपको से मिलती है बोर्स कंडिशन से यह आप कू कि भी रменे को स्वाषम है वह बहुत ज्यादा कि उसलिख यह सोच रहे हैं तो इसकी कममनीटी पिर दॉख अब अबानिकों की सबैसेरी केशन के नहीं दो ज़न को देखा है एक टेक्शन आये हैं और एक मैं साइन्टिफिक आशिस्टन्ट आया हूं ग्रीडि से चिंशन है और मैं से पहले भी लोगों के आवाद सिरियारी कोट हम अभी तक मैंने जमशेतपूर से जारकंड से जारकंड से ओवर अभी दो देखा है तो हम लोग के आरिवासी समाथ से बहुत कम प्रयास कर कितना उपर जाने कोशिस करते हैं इससिटंट है आपका टेकनिशन हुआ किसी में भी इस रोमेया ना आपको सब्सक्राइब शक्राइब कर रहे हूं-बहुत-चैного से यहां अन्यों यहां इन्योह मुक्त आब और ढूल मम게 कर दोद्स और मेरी तरफ से कि एक यूद पर नहीं बोलना चाहंगा की च्रगल को प्रक नहीं है है कामें कका मधी क्या मंजिल ली औरह रहा उस रहा पे आपको चलते जाना और सक्षे फीज से बाउकर का आपको हाँ सक्सेस नथिंग बट यूब टो चेंज यूर्सेल्फ यूब टो गिव एवर्ट एफट देन यू आपको परिवार के लोगों से बात कर रहे हैं पूरा कहावत मुहावरा सब बदल दे रहे हैं डर के आगे जीत हम लोग बच्पन से जानते थे अब दूसरा को किसी पुरुष के सफलता के पीछे एक नारी का महिला का हाँत होता है समझते हैं कि इनका अपने पती की सफलता में कितना हात रहा है सबसे पहले तो बहुत बहुत बदाई हो आपको और धन्यवाद हमेशं देने के लिए कि जोहार सबंगो साइंटिस्ट की पतनी हो गई है कैसा फिल कर रहे हैं मुझे बहुत ही गर महसूस हो रहा है बहुत ही खुसी की बात है कि उनका सेलेक्शन इस रो जैसे बड़े और्गनाइजेशन में हुआ है मैं चाहती हूं कि वह वहाँ पर अच्छे से काम करें देश का नाम और जार्खन का नाम रोशन करें और इनको देखके जार्खन के जो यूवक यूवितिया है वे भी उस जगह पर जाएं और वे भी जार्खन का नाम और देश का नाम रोशन करें चाहा जाता है कि किसी पुरुस के सफलता में महिला कहा दोता है चाहे मा कहा थो बहन कहा पतने का आप कितना हाथ दिये हैं इनकी सफल्दा में मैंने कभी-कभी ये जब डिमोटिवेट होते थे तो मैंने इनको हमेशा मोटिवेट किया है इनको इनका होसला बढ़ाया है ताकि वे अच्छे तरह से पढ़ाई करें ना ये सुरू से देश का नाम रोसन करना चाता है इसलिए हमेशा ये ये कभी-कभी हतास भी हो जाते थे बहुत पता नहीं होगा है लेकिन हमेशा भी आप जाता है आपके आवाज नीकल रहे हैं अच्छा और लोग इस परिवार के और लोग है बेटे की सफलता में पिता बहुत खुश होता है और बहुत गरभ के साथ सीना साथ चोड़ा किये बैठ कर पिता जी अपना बेटा का इंटर्वी देख रहे हैं और उसको सम्मानित किया गया उसमें मौजूद क्या नाम है सुनील क्रिकटा ऐसे आप क्या करते हैं अभी तो मैं रिटाइर कर गया हूं पहले टेलकुर में सार्विस करते थे टाटा मोटर्स आपका बेटा साइंटिस्ट बन गया है कैसा महसूस कर रहा हूं और विश्यसकर जारकंड इरिया से जो मेरे बेटे बेटे जो इतना वह पोस्ट पर चला गया है तो घर्व की बात है तो डांट फटकार करके यहां तक पहुंचाएं प्यार से पहुंचाएं देखें कि क्या बलेंगे मोटिव था कि जब यह लोग छुड़े थे तो मेरा ही रहता था कि मेरे बच्चे आगे बढ़े और इसलिए मैंने इनों को इन लों को बोले कि हमने साइंस लेकर ही पढ़ना क्योंकि साइंस में इसकोफ है इतना आगे बढ़ गए कि आसमान चले गए आसम अंगर्स कितना रहा वो लोग अपनी मर्जी से पढ़ रहा था यह बहुत सम्झाना भटकारना पड़ा देखे हम लोग माता पिता क्या ग्राइड लाइन होता है सपोर्ट रहता है और मैंने तो चाहा था कि इंजिनियर बढ़े बने इन लोग उस समय में कंप्यूटर कि मिसरा से वहां से एम सी के पूरे भारत में कई हजार लोगों ने पॉर्म भरा एक मात सेलेक्शन आपके बेटे का हुआ है उसको लेकर तो अलगे गर्व होगा भॉत ही अलगेगर्व है बहुत ही एक सीट पूरा इंडिया में उसमें से हमारे बेटे ने उस पोस्ट को मन उनका सेलेक्शन हुआ इसके लिए तो मुझे बहुत खुशी है अब परवार के सभी लोगों को ठीक कुछी मिठाई खिला दीजागे इसके बाद कितने दिनों से आप उनको जान रहे हैं मतलर आपकी सादी कितने दिनों बाद सब्कुश मेसब्स आज बहुत खुशी है अपको बहुत गार पो रहा है यहमारा भाजा इस लाइक बन गया बहुत उसकी कोशिस थी, उसकी प्रयास सफलता मिला उनको, इस बात से आज हम बहुत खुस है, तो महिलाओं के गुरूप में तो परचावड़ा होके रही गया, कि हम तो साइंटिस्ट की मामी है, यह तो बात सही है, आज की दिन में जिसका भी घर में इस तरह की बात होती है बहुत खुस होते हैं वो लोग, यह चाहते कि मेरा इतने भी बाल बच्चे हैं, इतने भी भांजा भांजा, यह सभी अच्छे जगे में हो, ठीक है, मामा भांजा के इतिहास बहुत खराब है, क्रिस्न और कंस, ठीक है, और कई नाम है, सकुनी और दुर्योधन, ऐसे कई न और इस जैसा उनका जो एक प्रकार का जो दूर दर सिता था, उसको मतलब क्यों बताया दुनिया को, कि नहीं, किसी चीज को अगर हम एक एंगल से अगर चलते हैं, तो पुराना एक कहावत है, याद आता है, इंग्लिस में यह वाला, एनितिंग यू डू कैन बी सिंपली ए पढ़ने लिखने में कैसे थे बचपन से? अपने भाई को मुकाम तो पहुचाने के लिए, सनीदा के बहन है हमारे साथ, सनीदा के बचपन को समझते हैं, और कितना मेहनत रहा उनका यहां तक पहुचने का, और यह कैसा महसूस कर रही हैं, क्या नाम हूँ आपका? चुहर, मैं मंजुतिर की, यह मेरा भाई है, और हम लोग एक ही जगह से हैं, और बचपन से मैं इनका बचपन देखी हूँ, और परिवार को भी देखी हूँ, इनकी मेहनत को भी देखी हूँ, यह कैसे चले आ रहे हैं, यह भी देखा, इनके जीवन के उतार चड़ाओ, और परिवार के जीवन के उतार चड़ाओ को भी मैंने बहुत नजदीकी से देखा है, और सचमुच यह तो सायराना तोर पर बता रहे हैं, लेकिन इन्होंने स्ट्रगल बहुत किया है, बचपन से पढ़ाई लिखाई में ठीक थे, और आ अबल रहे हैं, अच्छा ही पढ़ते थे, माता पिता भी बहुत केरिंग थे ताकि इन्होंने अपने पढ़ाई को सुचारु रूप से बहुत बढ़ियां से चलाया है, और कहा जाता है माता पिता का बात मानना है, आदर करना है, इनके परिवार में मैंने इस संदर मैनर को ये अपने बड़ो का बहुत आदर भी करते हैं और उनकी बातों को कभी भी इनों के टालने का अहीशा हियाव नहीं रखा है तो ये चीज मैंने देखी है और हर एक के जीवन में उतार चड़ाओ आता है मैंने सन्नी के जीवन में भी उतार चड़ाओ को देखा है लेकिन मैं देख रही हूँ कि इन्होंने अपना अथक प्रयास को सच मुच बहुत ही लड़कडाते हुए भी अंतिम टार्गेट तक कि इन्होंने बहुत अच्छा प्रयास करके इस मुकाम को हासिल किया है और अपने जीवन में इनके मैं इनके बहुत अधिक और अधिक सफलता और उचाईयों के छूने की काम ना करती हूँ रन्यवाद कोई सफल हो जाए तो सबसे जादा खुस समाज होता है और उससे है और इन्योड दहर ने काईर करम और और उसस किया है सनि कुम और है चिसमें सनीक प्र१ा के मढई लाद सिर्थिया जाए किनिवाधि गर्मीन करने में對啊 हैं आप सम्माइन साइंटिस्ट को कर रहे हैं कितना गर्व महसूस कर रहा हैं मैं अपने समाज क्या और दूसरे समाज के भी जो लोग होते हैं। उनलों को मैं आगे बढ़ने के लिए मैं प्रेजित करता हूँ चुकि मैं ऐसे समाज से आता हूँ जहां पर इसम नहीं होता है और जो भी हो रहा है यह एक प्रतीम घटना है क्योंकि लोग क्या समझते हैं कि सरकारी जोब करो आप इवेन आईए साइपीस बनिये डॉक्टर स बनिये लेकिन कभी भी यह इस बुद्धे पर कभी लोग आते नहीं है असर में क्या है कि इस पेस साइंस और इस चीज़ में जाने के लिए कम लोग सोचते हैं लेकिन सनी करके टाप जिस परकार यह सोचे उन्होंने और जो मुकाम हासिल किया सचमुच का समाज बहुत इतने भी मेरिटोरियस स्टुडेंट्स हैं उनको भी हर एक साल सम्मानित करते हैं खेलाडियों को सम्मानित करते हैं पिछले साल ही जारखन के बहुत सारे होकी प्लेयर्स जिनको अच्छी क्वालिटी की होकी स्टिक नहीं मिली थी हम लोग ने जमा करके उसको अपने हमेसा ही हम ऐसे लोगों का प्रोमोशन चाहते हैं जो लोग समाज में सबसे पिछड़े वर्क के रहें हम सिर्फ पर सिर्फ आदिवासी समाज ही नहीं बाकी समाज के लिए भी सोचते हैं लेकिन हम लोग का समाज सबसे पिछड़ा है तो पहले उसको सोचते हैं ऐसा नहीं कि ह सबी लोगों का नाम हो और विशेश रूप से अपना समुदायक अगर कोई इस पकार का नाम कमाता है तो हम लोग से ज़्यादा खुशियत और किसी को होना नहीं चाहिए और हम आदिवासियों को अकसर लोग क्या है मीडिया में आप देखेंगे कि यह लोग को समझा जाता है कि लोग नक्सली होते हैं हडियादारू पीने वाले होते हैं यह लोग हरताल करने वाले होते हैं बहुत नकारात्मक चीज है आदिवासियों में लेकिन लोग जानते नहीं कि ऐसा क्यों हो रहे हैं तो उसी बीच में जैसे किचड में ही कमल खिलता है तो उसी के तर्ड में इसी समाज में बहुत सारे बिभूतियां आते हैं, जैसे आप सुजित मुंडा को ले लीजे, जो ब्लाइंड क्रिकेटर्स, फिर आप रूपा रानी तिर्की को ले लीजे, अभी जो सम्मानित हुए हैं, फिर जामुन सिंह सोय को ले लीजे. तो हमारे समाज में प्रतिभा की कमी नहीं है लकिन लोगों के बीच में एक धारना बनी हुई है कि मानसी गुलामी कि नहीं ये काम हम लोग का नहीं है बाकी लोग करेगा हम लोग पीछे से देखेंगे सेम चीज है आप बियपार में देखिए पिछे हैं, नहीं करना चाहते हैं, अपनी जमीन जाजाद है, लेकिन नहीं करना चाहते हैं, तो हम लोग सभी सिक्षा, स्वास, स्वारजगार, इस पर हम लोग काम करते हैं, और विशेशरू से सिक्षा पर जादे करते हैं, क्योंकि सिक्षा ही ऐसा ब्यस्था है, जिसके चल बढ़े जाएं ठीक है आपने उपच पैदा कर सकते हैं लोगों को खिला सकते हैं लेकिन आपकी एक सिमित दारा है आप उसे आगे नहीं बढ़ सकते हैं आपको ब्रोड विचार रखना होगा तो हम लोग हम लोगों को बहुत खुसी हो रही है इन जो द्धार टीम की तरफ से ऐसे भी भूतियों को निकाल के हम लोग को यहां पर समानित करने के लिए क्योंकि अब भी तक से यह धार्खन में इन्हों ने इतना बड़ा मुकाम हसिल किया जो कि सतीस धोन स्पेस सेंटर में वहां पर सैंटिफिक असिस्टेंट के पोस्ट में गये लेकिन इस चीज़ को में इस्ट्रीम मीडिया में आया ही नहीं कहीं पर लोग जानते ही नहीं है तो हम लोग ने एक पहल किया है कि यहां पर आये और आपके लोगतंतर टीवी को विशेशरू से धन्यवाद देते हैं कि कम से कम हम लोग के एक आगरा पर आपने आया और हम चाहते हैं कि इनको लो प्रयोजित करते हैं के लोग नक्सली होते में यह करती हैं जिनक कारु सतित्यों भी होते हैं तो मैं यही समाज से आगरा करता हूं कि इनको उचित समान समान मिले और कम से कम यह इस मुहीम से हमारे जो युवा समाज है खासकर आदिवासी समाज से आते हैं उनको यह असास हो कि हमारा भाई आप आसमान के उपर है आप इस्पेस में हैं तो और लोग भी से प शराब इस सब में पड़े हुए रहते हैं और उसे आगे नहीं बढ़ना चाहते हैं कम से कम कुछ ना कुछ बदलावाय समाज में यह हमारी दिली च्छा है और हम सिर पर सिर अपने समाज को नहीं अपने राज को और दूसे समधु आएक लोगों के लिए भी हम लोग ऐसे ही क कामना करते हैं और हम देश के लिए भी ऐसे कामना करते हैं हमारा देश उत्रोतर ऐसे ही आगे बढ़ता जाए हमेशा कमना करते हैं धन्यवाद जोंदा हैं हमारे शाद इंजो दहर के डारेक्टर हैं आप मैं परामर्स दाता हूं अच्छा प्रामर्स दाता है मतलब सलाकार समीति में बुजूर्ग हैं इसलिए रख दिया गया कैसा महसूस कर रहे हैं एक आदिवसी समाज का बच्चा आज साइंटिस्ट बना है रिसर्च करेगा फिर कभी हो सके तो उसके नाम का अंतरिश में रॉकेट जाएगा तो कैसा महसूस करते हैं वुजूर्ग को बुजूर्ग के नात ही मैं अपने विचार को प्रकट करूँगा? अवा फूकरो देखी हम लोगों की सब्लों की एक सपना होता है भुजूर्ग का तो हम लोग यहीं चाहते हैं कि हमारे जो युवा वर्ग हो या हमसे आने वाले पुली हो वो एक हमेशा ही अग्रसित होते रहें अपने एक निश्चित दिशा की ओर में जिसकी बहुत कमी है और हम लोग आज कल जितने भी वुजूर्ग हैं हम लोग यहीं कोशिश करते हैं कि इन जितने भी दिशाहीन युवा वर्ग हो या तो हमारे ही अपने श्रेनी के जितने भी लोग हो उन लोगों को एक सकारात्मक दिशा और दिशा में उनको लाया जाए और हमारी कोशिश यही बनी है और बनी रहेगी और इन जो डायर हम उन्हों के एक माध्यम चुना है इसके लिए और भी हमार दुस्रे संस्ता है जो कि इस प्रगार के सकारात्मा काम कर रहे हैं उनसे हम लोग जुड़े वेर रहने के कोशिश करते हैं और ये जो समाज को समाज की दशा और दिशा को बदलने का प्रयास जो है उसे हम लोग अंतिम छणों तक हम लोग करते रहेंगे इनी शब्दों के साथ आज का साक्षात कारा हम लोग साथ चाहेंगे कि समात किया जाए धन्यवाद